Radhe Radhe guys, good morning. आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel creative study HK पर। सो बात की जाए पाँच तारीख तक एक बार फिर से सभी के लिए आपके लिए पोर्टल ओपन कर दिया गया है, आप एडमिशन ले सकते हो। और अब यहाँ पे मेनली बात करने वाले हैं Result की। जिन स्टूडेंट्स ने Result अपना कॉलेज या यूनिवर्सिटी जाके Update करवा लिया है, सो पहले Absent और आरएलए की बात की जा रही थी। आप सभी ने, मैंने पूछा है, आप सभी बोल रहे हैं हमने Update करा लिया है कॉलेज जाके, और कॉलेज वाले बोल रहे हैं कि हमने जो आपका Update Result है वो यूनिवर्सिटी भेज दिया है। तो अब Result आपको यूनिवर्सिटी जाके मिल सकता है। मेरी कुछ स्टूडेंट से बात भी हुई है तो स्टूडेंट्स ने बोला है सर हम डायरेक्ट यूनिवर्सिटी गए हैं, जब कॉलेज वालों ने हमें बोला है कि Result आपका यूनिवर्सिटी चला गया तो आपको क्या करना है, यूनिवर्सिटी जाना है। अभी यूनिवर्सिटी ने वेबसाइट पे Update Result नहीं किया है, बट आपके कॉलेज वालों ने यूनिवर्सिटी भेज दिया है आपका Result. तो एक बार अगर वो कहते हैं हमने भेज दिया तो आप सीधा यूनिवर्सिटी जा सकते हो और वहाँ से अपना Result पता कर सकते हो। अगर आपको डीएमसी वो डायरेक्टली मिल देंगे नहीं, डीएमसी नहीं मिलेगी आपको, तो अगर आपको पीजी में एडमिशन लेना है, अपने नंबर चढ़ाने हैं एडमिशन के लिए, क्या कर सकते हैं, उसका भी एक तरीका है। उसके लिए आपको क्या करना है मैं बताता हूँ। आपको लेना पड़ेगा प्रोविजनल नंबर का, प्रोविजनल बनवाना पड़ेगा। और प्रोविजनल में आप पैसे लगते हैं प्रोविजनल के लिए, तो प्रोविजनल के लिए आपको बैंक से 300, I think approximately 300 या 400, मैंने ये सुनने में आया है कि आपको एक पर्ची स्लिप कटवानी पड़ती है। आपको पता है आप एडमिशन कराते हो या फॉर्म भरते हो तो बैंक से जितना आपका फॉर्म है उतने की आप एक फ़ीस स्लिप कटवाते हो, 1500 की जितने की भी। तो आप प्रोविजनल का पता कर लेना क्या फ़ीस है बनवाने की, Result बनाने की, तो वो आपको एक प्रोविजनल देंगे Result का बना के। टोटल नंबर, आपका नेम लिखा होगा, आपका फादर नेम भरेंगे, टोटल कितने में से नंबर है, कितने सेशन है, आपको सबको पता ही है। आपको प्रोविजनल वो Result ही होता है, तो वो आप वेबसाइट पे अपलोड कर सकते हो या अपनी जो भी फिजिकल काउंसलिंग होगी उसमें आप लेके जा सकते हो। Result आपके अब यूनिवर्सिटी में है, अब यूनिवर्सिटी Update कब करेगी पता नहीं, इसके कारण आपका एडमिशन भी नहीं हो पाएगा, तो आपको यूनिवर्सिटी जाना पड़ेगा जिस जिसको अगर Result चाहिए, जिस स्टूडेंट्स को Result चाहिए तो यूनिवर्सिटी जाना ही पड़ेगा। अगर आपके नॉन में कोई रहता है तो एक बार पता कर लीजिए, क्योंकि एक बार आ, मेरे इंस्टाग्राम पे भी मैंने उनसे कांटेक्ट में बात की थी, आपको मैसेज दिखाता हूँ उनका जिनसे मेरी बात हुई थी।
तो मेरा उनके पास मेल सेंड हुआ था, तो मैंने उनसे पूछा था, मेल में उन्होंने बताया आप पढ़ सकते हो, पानीपत आर्य कॉलेज। मैंने उनसे पूछा आपको अब Result Update Absent का अभी अपडेट नहीं हुआ वेबसाइट पे, आपको कैसे मिला? तो उन्होंने सीधा बोला यूनिवर्सिटी से मिल जाएगा, पानीपत आर्य कॉलेज से हूँ और सर अब जो भी स्टूडेंट जाएंगे बस उन्हें ये स्लिप मिल जाएगी और ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी। किसी को अपने कॉलेज का नेम और सेंटर बता कर ले सकते हैं और जिस सैम में Absent है उस सैम की री की पुरानी डीएमसी लेनी पड़ेगी, आपको साथ लेके जानी होगी, क्योंकि उसमें पास वाले मार्क्स देखकर न्यू मार्क्स देंगे। इसकी हेल्प से आगे मास्टर डिग्री के लिए फॉर्म भर सकते हैं। ये रिप्लाई आया था, आप देख सकते हो, और बहुत ही हेल्प की है इन्होंने मेरे साथ बताने के लिए, ताकि आप सबको बता सकूं। तो आप ये आज संडे है तो आप मंडे को ये ज़रूर काम करिए, यूनिवर्सिटी जाके आप अपने कॉलेज का नाम और अपनी डीएमसी पुरानी ले जाइए। किसी को कमेंट बॉक्स में कोई पूछ सकता है। और प्रोविजनल भी मैं आपको दिखाता हूँ कैसा होता है। बस मैंने ब्लर कर दिया है, आपको मैं दिखाना चाहता हूँ कि क्या सिस्टम है इसका, आप देख सकते हो। सो, इसमें स्लिप में पूरा लिखा हुआ है, नाम नूम मैंने थोड़ा कर दिया है, नेम दिया हुआ है एंड उसके बाद फादर नेम है, सीधा आपका पीरियड है, P S B A six semester. So इन्होंने भी यही किया है, अपडेट नहीं हो रहा था Result, पर कॉलेज वालों ने बोला हमने अपडेट कर दिया है। तो ये सीधा यूनिवर्सिटी गए, अपने सेंटर का नेम बताया, वहाँ से टोटल मार्क्स लिखवा के अपना प्रोविजनल लेके आई हैं। तो ये देख सकते हो आप, ऐसी आप यूनिवर्सिटी जाइए और करवा के आइए काम। धन्यवाद। जिसको भी कोई प्रॉब्लम है या तो मेरे इंस्टाग्राम चैनल पे मेरे से बात करता है, कमेंट बॉक्स में पूछ सकता है। धन्यवाद।